इतली के शेहर जैनुवा में बुद्धवार को पुल धेहने की खटना में मृत्तकों की संख्या बढ़कर 38 हो गई है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस बीच सरकार ने हाथसे के लिए देश की मोटरवेस की प्रभारी कंपनी को जिमेदार ठेहराया है ग्रह मंत्राले के सूत्रों ने मीडिया को बताया की 16 लोग घायल हुए है जिन में से 12 लोग गंभीर रूप से घायल है समाचार एजिंसी रोयटर के मुताबिक ये पुल 50 साल पुराना था जो की जेनुवा और दक्षिन फ्रांस को जोड़ता था मंगलवार को मूसला धार बारिश के चलते गिर गया इस दोरान पुल पर दरजिनों गाडिया पुल पर से गुजर रही थी पुल का मलबा उस पर से गुजर रही गाडियों समेत नदी, रेलवे, ट्राक और दो गोदैमों पर जाकर गिरा प्रेह मंत्री मातेयो सालविनी ने दक्षिनिक शेत्र कलाबरिया में मीडिया से कहा हम इस समय 38 लोगों की मौत होने और कुछ लोगों के लापता होने की पुष्टी करते हैं सालविनी ने बताया की हादसे में मारे गए लोगों में 8, 12 और 13 साल की उम्र के बच्चे भी शामिल हैं कुछ लोग अभी भी लापता है, पायर बिग्रेट विभाग के प्रवक्ता ने बताया की 400 फायर फाइटर मौके पर मौजूद हैं और पुल के मलबे के बड़े हिस्सों को उठाकर हटाकर बचावटीन के लिए रास्ता साफ कर रहें ताकि वे हादसे में जीवे पचे लोगों तक पहुच सके पड़श को आज की इस खबर में इतना ही इस खबर में आपकी क्या राय है हमें कोमेंट में जरूर बताए हम हर नरी पुरानी और सिर्ची घटनाए आप तक पहुच आते रहीते हैं आने वाली हर खबर को जानने के लिए हमारे चनेल्स पर दी न्यूज को सब्सक्रिब करें और साथ ही वेल आइकन दबाना ना भुले